Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज इस वीडियो में हम आपको 15 सबसे इंपॉर्टेंट इडियम्स बताने वाले हैं जो आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। हमारा पहला इडियम इसमें है अ लायंस शेयर। अब अ लायन शेयर का मतलब है एक शेर का हिस्सा, और शेर कौन होता है? जंगल का राजा होता है। इसी तरह से मान लीजिए कोई एक कंपनी है, तो कंपनी का राजा कौन होगा? जो उसका बॉस है, कंपनी का जो बॉस है। और अगर उस कंपनी में प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट का सबसे बड़ा हिस्सा किसे मिलना चाहिए? बॉस को मिलना चाहिए। जो कंपनी का बॉस होगा उसी को कंपनी का सबसे बड़ा हिस्सा मिलेगा प्रॉफिट का। तो यहाँ पे लायन शेयर का मतलब होता है एक बड़ा हिस्सा, यानी कि अ मेजर पोर्शन। तो लायन शेयर का मतलब क्या हो गया? एक बड़ा हिस्सा हो गया। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको कुछ एक स्टोरी क्रिएट करके, एक सिचुएशन क्रिएट करके आपको ईडीएम को समझना होगा कि इस सिचुएशन में ये ईडीएम यूज किया जा सकता है। अब जैसे कह सकते हैं कि the manager of the company took a lion share from the profit, यानी कि कंपनी का जो मैनेजर है उसने प्रॉफिट का एक बड़ा हिस्सा लिया। तो इस तरीके से आप अ लायन शेयर ईडीएम का यूज कर सकते हैं एक बड़े हिस्से के लिए। नेक्स्ट ईडीएम हमारा है at home in. At home in, तो एट होम का मतलब होता है घर पर। अब जैसे अगर आप कहीं भी चले जाते हैं, किसी भी रिलेटिव के यहाँ अगर आप चले जाते हैं, तो वहाँ पे अपने घर जैसा फील नहीं होता है। भले ही बहुत से लोग कहते हैं कि हमको मामा के घर बहुत अच्छा लगता है, हमको यहाँ बुआ के घर बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अगर आप किसी भी रिलेटिव के यहाँ अगर जाते हैं तो वहाँ पे अपने घर जैसा फील नहीं कर पाते, उतनी आज़ादी से वहाँ पे नहीं रह पाते हैं। तो एट होम इन का मतलब क्या है? अपना सा महसूस करना। तो दूसरे जगहों पे आप अपने घर जैसा महसूस नहीं कर पाते, वहाँ पे अपना जैसा महसूस नहीं होता है। तो एट होम इन का मतलब होता है अपना सा महसूस होना, यानी कि फील कंफर्टेबल। अब नेक्स्ट इडियम हमारा है all and sundry. All and sundry. अब ये ऑल एंड सन्ड्री, इस इडियम का यूज किया जाता है एवरी वन या एवरीबडी के लिए। अब जैसे मान लीजिए कोई एक ओकेज़न है, किसी के घर पे कोई ओकेज़न है और वो पार्टी वगैरह कर रहे हैं, तो कुछ लोग क्या करते हैं, केवल उनके जो खास खास लोग होते हैं, स्पेशल जो पर्सन होते हैं, जो रिलेटिव होते हैं, केवल उन्हीं को ही इनवाइट करते हैं पार्टीज़ में। लेकिन अगर वो एक पब्लिक फीस्ट की तरह होता है तो उसमें सभी को इनवाइट किया जाता है विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, यानी बिना किसी भेदभाव के, चाहे कोई अमीर हो चाहे गरीब हो, आ, सभी को उसमें इनवाइट किया जाता है। तो ऑल एंड सन्ड्री का यही मतलब है कि सभी को, बिना किसी भेदभाव के हर किसी को।
तो I hope इसका मीनिंग आप समझ गए होंगे कि ऑल एंड सन्ड्री का मतलब है एवरीबडी या एवरीवन विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, बिना किसी भेदभाव के। नेक्स्ट इडियम हमारा है a close fisted man. A close fisted man यानी कि बंद मुट्ठी वाला आदमी। बंद मुट्ठी वाला आदमी कौन होता है? जो अपनी मुट्ठी में से पैसा निकालना नहीं चाहता है। तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो अपनी मुट्ठी में पैसा रखे रहते हैं लेकिन उसको निकालना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे लोगों को हम क्या कहते हैं? ऐसे लोगों को कंजूस कहा जाता है, माइजर बोला जाता है। तो अ क्लोज फिस्टेड मैन का मतलब होता है अ माइजर, एक कंजूस आदमी। नेक्स्ट इडियम हमारा है a hard nut to crack. Hard का मतलब क्या होता है? ठोस, और नट का मतलब अखरोट है, टू क्रैक यानी तोड़ने के लिए। यानी कि इसमें कहने का मतलब क्या है? कोई भी एक डिफिकल्ट काम, जैसे अखरोट को तोड़ना क्या होता है? डिफिकल्ट होता है, कठिन होता है। तो a hard nut to crack का मतलब होता है अ डिफिकल्ट टास्क, यानी एक कठिन काम। और सेम इसी तरह एक और भी इडियम होता है a hard pill to swallow. A hard pill to swallow. Pill का मतलब क्या होता है? दवा की जो गोली होती है उसको पिल कहा जाता है, और स्वेलो का मतलब निगलना। तो बहुत से ऐसे बड़ी बड़ी टैबलेट्स भी आते हैं, गोलियां आती हैं दवा की, जो जिसे निगलना जो है बड़ा ही कठिन रहता है। तो a hard pill to swallow, इस इडियम का मीनिंग क्या हो सकता है? कोई ऐसी बात जिसको हम एक्सेप्ट ना कर पाएँ, जिसको एक्सेप्ट करने में हमें कठिनाई हो। हार्ड टू एक्सेप्ट, एक्सेप्ट करना कठिन होना, ऐसी बात। फॉर एग्जाम्पल हम कह सकते हैं कि failure is a hard pill to swallow, यानी असफलता जो है इसे स्वीकार करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो हम कह सकते हैं कि failure is a hard pill to swallow, यानी कि असफलता को स्वीकार करना कठिन होता है। नेक्स्ट इडियम हमारा है एट बे। अब एट बे का मतलब होता है किसी भी चीज़ से उचित दूरी बनाए रखना, किसी भी चीज़ से दूर रख, दूर रहना। तो एट बे इस इडियम का मतलब है किसी भी चीज़ से एक उचित दूरी बनाए रखना, यानी to keep a distance. For example I keep alcohol at bay, यानी कि मैं अल्कोहल से एक उचित दूरी बनाए रखता हूँ, मैं अल्कोहल से दूर रहता हूँ। तो एट बे का मतलब है दूर रहना। अब नेक्स्ट इडियम हमारा है अबव बोर्ड। अबव बोर्ड, अब इस अबव बोर्ड, अबव का मतलब ऊपर, बोर्ड के ऊपर। अब इस चीज़ को समझने के लिए आपको एक दूसरा इडियम भी समझना होगा जो कि है under the table. Under the table, तो अंडर द टेबल इसका यूज़ हम कहाँ पे करते हैं? जनरली जब किसी हम गवर्नमेंट ऑफिस में जाते हैं तो वहाँ पे जब हमें ब्राइब यानी घूस देना होता है तो जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ होते हैं वो पैसे टेबल के नीचे से लेते हैं, अंडर द टेबल यानी टेबल के नीचे से घूस लेते हैं। तो अंडर द टेबल इडियम का मतलब क्या हो गया? घूस लेना, रिश्वत लेना। और इसी का अपोजिट यहाँ पे अबव बोर्ड यानी बोर्ड के ऊपर।
तो इसका मतलब क्या है? ईमानदार होना। अबव बोर्ड का मतलब है ईमानदार होना, टू बी ऑनेस्ट। अब नेक्स्ट इडियम हमारा है a wild goose chase. A wild goose chase. तो वाइल्ड गूज, वाइल्ड का मतलब जंगली, गूज का मतलब बत्तख कह सकते हैं और चेज का मतलब पीछा करना। एक जंगली बत्तख का पीछा करना। अगर जंगल में कोई एक ऐसा बत्तख है उसका हम पीछा कर रहे हैं तो ये हमारा एक निरर्थक प्रयास है क्योंकि हम उसको पकड़ नहीं पाएंगे। तो अ वाइल्ड गूज चेज का मतलब होता है निरर्थक प्रयास करना, यानी कि व्यर्थ में ही प्रयास करना। अब नेक्स्ट इडियम हमारा है a block head. A block head. अब ब्लॉक हेड, इसको देखने से ही लग रहा है, इस इडियम को सुनने से आपको पता चल जाएगा कि इसका मीनिंग क्या होना चाहिए। एक ऐसा व्यक्ति जिसका हेड ब्लॉक हो। हेड ब्लॉक होने का मतलब क्या? दिमाग ही ना काम करना, यानी कि एक मूर्ख आदमी, उसके पास समझदारी ना हो, ब्लॉक हेड वाला आदमी। तो ऐसे व्यक्ति को हम क्या कह सकते हैं? एक मूर्ख व्यक्ति कह सकते हैं। अब ब्लॉक हेड का मतलब क्या हो जाएगा? A foolish person. Next idiom हमारा है a man of straw. A man of straw. Straw का मतलब क्या होता है? स्ट्रॉ का मतलब तिनका। तो अ मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब क्या हो गया कि एक तिनके जैसा आदमी। तो तिनके जैसा आदमी यानी कि एक बहुत ही कमजोर आदमी, दुबला पतला सा आदमी। तो अ मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब क्या है? एक कमजोर व्यक्ति है, अ वीक मैन है। तो अगर आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर लगते हैं, बहुत ही दुबले पतले से हैं, तो उनको आप इमेजिन कर सकते हैं कि वो एक अ मैन ऑफ स्ट्रॉ है। He is a man of straw. इस तरीके से आप उनको बोल सकते हैं। और नेक्स्ट इडियम हमारा है a man of parts. A man of parts यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास कई पार्ट्स हों, यानी कई तरह के उसके पास टैलेंट्स हों। एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास कई तरह के टैलेंट होते हैं, यानी कि एक वर्सेटाइल पर्सन। तो अ मैन ऑफ पार्ट्स का मतलब होता है अ वर्सेटाइल पर्सन जिसके पास बहुत सारी योग्यताएं हों, अलग-अलग तरह की योग्यताएं हों, उसको आप कहते हैं अ मैन ऑफ पार्ट्स। और अगर कोई ऐसा व्यक्ति आपकी नज़र में है तो आप उनको इमेजिन करके बोल सकते हैं कि he is a man of parts. तो फ्रेंड्स अगला इडियम हमारा है a rolling stone. A rolling stone का मतलब क्या है? एक लुढ़कने वाला पत्थर। अब इसका मीनिंग क्या हो सकता है? यानी कि कोई एक ऐसा पर्सन जो लुढ़क के कभी उधर चला जाए, कभी इधर चला आए, यानी कि कभी वो मेरे साथ रहे, कभी उनके साथ रहे, यानी कि दल बदलू होना। जैसे पॉलिटिशियंस होते हैं, राजनेता लोग होते हैं, कभी इस पार्टी में कभी उस पार्टी में। तो इस तरीके के व्यक्तियों को हम कह-, कहते हैं अ रोलिंग स्टोन, यानी कि एक दल बदलू व्यक्ति, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसका भरोसा ना हो। Let's move on to the next idiom, by fits and starts. By fits and starts, इसका मतलब होता है अनियमित रूप से। बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब है अनियमित रूप से।
अब जैसे अगर कोई एक दुकान चला रहा है तो कभी किसी दिन मान लीजिए उसका दस रुपये का बेनिफिट हुआ, किसी दिन पचास रुपये का बेनिफिट हुआ और किसी दिन बेनिफिट हुआ ही नहीं, तो बाई फिट्स एंड स्टार, तो उसकी जो कमाई हो रही है वो बाई फिट्स एंड स्टार्स हो रही है, अनियमित रूप से हो रही है, तो इसको हम कहते हैं बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स। और ऐसा ही एक और इडियम है by leaps and bound. By leaps and bound, तो लीप्स का मतलब क्या, उछलना कूदना होता है। बाई लीप्स एंड बाउंड का मतलब है बहुत ही तेज गति से, तीव्रता से। तो बाई लीप्स एंड बाउंड का मतलब है तीव्रता से। फ्रेंड्स, ये थे आज के आपके इंपॉर्टेंट इडियम जिन्हें आपको अच्छे से प्रिपेयर ज़रूर कर लेना है। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप इस वीडियो को ध्यान से सुने होंगे और देखे होंगे तो आपको अब इसमें कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। जैसे ही ऑप्शन आपके सामने आएंगे आप उसमें तुरंत समझ जाएंगे कि इसमें करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा। और अगर आपको अभी भी कोई डिफ़िकल्टी हो रही है तो आप एक बार वीडियो को फिर से रिपीट कर लेंगे तो ये सभी इडियम्स आपको बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।